विषम भिन्नों की तुलना। भिन्न भिन्नों की तुलना करने के लिए हम उन्हें समहर भिन्नों में परिवर्तित करते हैं। विषम भिन्नों की तुलना का एक उदाहरण हम देखते हैं। आइए छायांकित भाग को उपरोक्त आकृतियों के भिन्न के रूप में दर्शाते हैं। पाँच बटा छः और सात बटा दस। हम उन्हें क्रॉस गुणा द्वारा समान भिन्न में बदल सकते हैं, यानी पाँच गुना दस बटा छः गुना दस और सात गुना छः बटा छः गुना दस। पाँच बटा छः सात बटा दस से बड़ा है। हम दोनों भिन्न भिन्नों की तुलना तितली विधि या क्रॉस गुणन द्वारा भी कर सकते हैं। आइए निम्नलिखित उदाहरण लेते हैं। तुलना करना। तीन बटा आठ और चौदह बटा तेईस। तितली विधि के अनुसार तीन गुना तेईस, आठ गुना चौदह, उनहत्तर और एक सौ बारह। उनहत्तर और एक सौ बारह में एक सौ बारह बड़ा है तो चौदह बटा तेईस ये तीन बटा आठ से बड़ा है। भिन्नों और समहर भिन्नों का योग। मीरा ने तीन बटा आठ बक्से लाल रंग में और चार बटा आठ बक्से नीले रंग में रंगे हैं। कितने अंश में बक्से रंगाए हैं? तीन बटा आठ और चार बटा आठ ये समहर भिन्न हैं। भिन्न जोड़ करते वक्त हम तीन बटा आठ अधिक चार बटा आठ, तीन अधिक चार बटा आठ बराबर सात बटा आठ। उत्तर है सात बटा आठ बक्से रंगे थे। रंगे हुए भाग और भिन्न को लिखें और जोड़ें। उपरोक्त उदाहरण से समहर भिन्नों के योग को अच्छी तरह से हम समझ चुके हैं। विषमहर या असमहर भिन्नों का योग। सुनीता ने सोमवार को एक बटा आठ किताब का भाग पढ़ा। मंगलवार के दिन किताब का तीन बटा चार भाग पढ़ा। बताइए, किताब का कितना अंश उसने पढ़ा? सोमवार को उसने किताब पढ़ी एक बटा आठ। मंगलवार को उसने पढ़ा तीन बटा चार पुस्तक का भाग। तो एक बटा आठ अधिक तीन बटा चार, अब विभाजक बनाओ आठ। एक गुना एक बटा आठ गुना एक अधिक तीन गुना दो बटा चार गुना दो। एक बटा आठ को एक और तीन बटा चार को दो से गुणा। उत्तर है एक बटा आठ अधिक छह बटा आठ।
एक अधिक छः बटा आठ। उत्तर है सात बटा आठ किताब का भाग सुनीता ने पढ़ा। इसका मतलब यदि आप किताब के सभी पृष्ठों को आठ समान भागों में विभाजित करते हैं तो सुनीता ने पृष्ठों के कुल सात भागों को पढ़ा है। खरगोश ने एक बटा चार गाजर सुबह और एक बटा तीन शाम को खाया। दिन के अंत में खरगोश ने कितने गाजर खाए? भिन्न एक बटा चार और एक बटा तीन असमहर भिन्न है। अब विभाजक बनाओ बारह। इसलिए एक गुना तीन बटा चार गुना तीन अधिक एक गुना चार बटा तीन गुना चार। गुणन करें एक बटा चार को तीन से गुणा और एक बटा तीन को चार से। उत्तर आया तीन बटा बारह अधिक चार बटा बारह बराबर तीन अधिक चार बटा बारह। तीन और चार को जोड़े तो उत्तर आया सात बटा बारह। खरगोश ने सात बटा बारह गाजर का भाग दिन के अंत तक खाया। मानसिक गणित। उन भिन्नों पर गोला लगाइए जो जोड़कर एक बनाते हैं। भिन्नों का घटाव, समहर भिन्न। सुनील ने सात बटा आठ पिज्जा खाया, ईरा ने चार बटा आठ पिज्जा खाया। किसने ज़्यादा पिज्जा खाया और कैसे? सात बटा आठ घटा चार बटा आठ बराबर सात घटा चार बटा आठ। उत्तर है तीन बटा आठ। सुनील ने ईरा से तीन बटा आठ ज़्यादा पिज्जा खाया। हमने क्या सीखा? दो भिन्नों की तुलना करने के लिए हम बटरफ्लाई या क्रॉस गुणन विधि का उपयोग कर सकते हैं, तितली विधि का उपयोग कर सकते हैं। समहर भिन्नों को जोड़ने के लिए हम अंश जोड़ते हैं और हर को वैसे ही लिखते हैं। विषमहर या असमहर भिन्नों को जोड़ने के लिए हम असमहर भिन्नों को समहर भिन्नों में बदलते हैं और फिर समहर भिन्न की तरह अंश को जोड़ते हैं। स्वाध्याय। निम्नलिखित भिन्नों की तुलना करें और ये चिन्ह डालें। एक बटा पाँच और तीन बटा पंद्रह, पाँच बटा चार और चार बटा तीन, छः बटा बारह और तीन बटा छः। प्रश्न दो, आरेखों की सहायता से ज्ञात कीजिए। दो बटा तीन अधिक एक बटा तीन, एक बटा चार अधिक एक बटा चार अधिक एक बटा चार चार बटा पाँच घटा दो बटा पाँच, तीन बटा चार घटा एक बटा चार। निम्नलिखित को हल करें। एक घटा तीन बटा पंद्रह, चार बटा पंद्रह घटा पाँच बटा छः, आठ बटा पंद्रह घटा शून्य बटा पंद्रह, जोड़े। सात बटा आठ अधिक एक बटा बारह, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। पाँच बटा सात बराबर एक बटा चौदह, सात बटा इकतीस बराबर बारह बटा इकतीस।